आज है सैटरडे और सैटरडे को बनती है खिचड़ी।
Hello hi guys welcome back to Primemom Vlogs. मैं हूँ श्वेता और मैं इस चैनल पे अपनी डेली लाइफ को आप सभी के साथ शेयर करती हूँ। I think जो लोग पहली बार देख रहे हैं उन लोगों के लिए ये चीज़ें मैंने बोला, बाकी तो आप सबको पता ही है जो मेरे ऑलरेडी सब्सक्राइबर हैं। तो then आज मैंने हेयर स्टाइल थोड़ा सा पफ वाला हेयर स्टाइल बनाया है, बताना आप सब कैसी लग रही हूँ। एंड आज मैंने साड़ी नहीं, मैंने ब्लू कलर का जस्ट कुर्ता डाला हुआ है और इयररिंग्स ये मैं पहले पहन चुकी हूँ, मैंने आप लोग को पहले भी दिखाया है, तो यही इयररिंग्स मैंने कैरी किया है। एंड चलिए आप सबसे और कुछ बातें करूँगी और कुछ अपने स्किन केयर से रिलेटेड बातें आज आप सबके साथ करनी है, because आप सबके कमेंट्स आते रहते हैं कि आपकी जो स्किन है इतनी अच्छी है, आप कैसे उस तरह से अपने स्किन केयर करते हो, तो वही सारी बातें आप लोगों को सीक्रेट्स बताऊंगी।
स्किन केयर से रिलेटेड आप कोई भी बातें करते हैं तो सबसे ज़्यादा मैटर करता है कि आपको अपने स्किन केयर में हमेशा आपको अपने फेस हो या फिर हाथ पैर का स्किन हो, कोई भी स्किन हो, उसे moisturize रखने का। तो इस वीडियो को स्पॉन्सर किया है वाओ ने, WOW Skin Science ने। एंड ये जो है ये stretch marks का Stretch Care Oil है। अब stretch marks कहाँ कहाँ आते हैं बॉडी के अंदर, देखिए आ, कुछ लोगों का क्या होता है कि ग्रोथ होती है, जैसे कि पंद्रह साल से ऊपर के एज में लोग जाते हैं, आ, तो यहाँ पे यहाँ पे भी हो जाता है। कई ऐसे केसेस आते हैं जो आर्म्स पे आपके तब होता है जब आप एक बार मोटे होते हो एक टाइम में, फिर एक टाइम में थोड़ा सा वेट लॉस करते हो तो भी होने के चांसेस होता है। और ऐसे भी होता है हर किसी को, मोस्टली लोगों को लेग्स में भी कई जगह पे होता है और भी आपके बॉडी पार्ट्स में होता है कई जगह पे। तो कहीं भी आपको अगर stretch marks आए हुए हैं तो उसे रिमूव कैसे किया जा सकता है, सिंपल सी बात है, moisturize करके। लेकिन हम इस पॉइंट पे डिस्कस करेंगे कि moisturize आखिर उसमें जो इंग्रेडिएंट्स होंगे वो क्या-क्या होंगे। तो जो वाओ का ये जो Stretch Care Oil है ये नो parabens no silicones है, mineral oil color है और इसका जो नेट वॉल्यूम है ये 200 ml है। तो इंग्रेडिएंट्स की मैं यहाँ पे बात, ये जो Stretch Care Oil है इसमें सिक्स ऑयल को ब्लेंड किया गया है। इसमें जैसे कि है एंड ओलिव है, स्वीट आलमंड है, ग्रेप सीड्स है, जोजोबा है एंड कोकोनट है और, और भी इसेंशियल फैटी एसिड्स है एंड moisturizing skin care के लिए ये सारी चीज़ें हैं और जो कि आपके स्किन को uh, एक तो moisturize करती हैं एंड स्किन को डैमेज भी होने से बता, बचाती है। तो मैं गाइज यहाँ पे एक चीज़ आप लोगों को ये कहना चाहूँगी, आप जब भी जैसे कि वाओ है ये एक पॉपुलर ब्रांड है, तो जब भी आप वाओ से परचेज़ करें तो आप कोशिश करें कि प्ले स्टोर होगा आपके मोबाइल में, नहीं तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रही हूँ, वहाँ से आप जाकर डायरेक्ट वाओ के साइट से आप ले सकते हैं। अगर मैं इसकी पैकेजिंग की बात करूं तो आप देख सकते हैं ये है बिल्कुल यूजर फ्रेंडली है। इसमें एक पंप सिस्टम के लिए भी अलग से दिया हुआ है और इसमें आप डायरेक्ट थोड़ा सा प्रेस करोगे ना तो यहाँ पे जो होगा आपको ऑयल आ जाएगा और आप ये अपने पाम पे एज मिक्स करोगे दोनों हाथों के पाम पे एंड आप इसको अपने लगा सकते हो अपने जिस एरिए में स्किन के जिस एरिए में stretch marks है उस एरिए में आप इजीली लगा सकते हैं। को यूज़ करके बताया। तो चलिए गाइज़ मैं इसके प्राइस की बात करूं तो ये है सिक्स डबल नाइन का एंड आप चाहें तो इसको आपको ये अच्छे खासे डिस्काउंट में मिल जाएगा। आप वाओ के जस्ट ऐप को डाउनलोड कीजिए प्ले स्टोर से या डिस्क्रिप्शन में।
तो आज की जो क्रिएटर हैं उनका नाम है Ragini vlogs. तो आप में से बहुत सारे लोग होंगे जिनको पसंद होगा, क्या पसंद होगा? गुलाब जामुन। तो उन्होंने अपने घर बनाया है गुलाब जामुन। तो आप सब जाइए, उनके चैनल का जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन में दे रही हूँ, तो जाइए उन्हें भी उनके काम को अप्रिशिएट कीजिए। वो ब्लॉग्स भी बनाती हैं और कुछ इन्फॉर्मेटिव घर की चीज़ों से रिलेटेड वीडियोज़ भी बनाती हैं। तो मैं सोच रही हूँ छत पर जाऊँ, लेकिन इससे पहले मैं सोच रही हूँ कि एक बार मैं बाहर आप लोगों को घुमा देती हूँ, क्योंकि आ, मेरे कमेंट सेक्शन के अंदर कुछ ऐसे ऐसे कमेंट्स आ रहे हैं आ, जो बहुत फालतू फालतू लोग हैं। उनमें से एक कमेंट को मैंने पिक किया है, तो वो बात भी मैं आप लोगों से बताऊंगी। तो एक बार बाहर से हम लोग घूम लेते हैं, मूड अच्छा कर लेते हैं, फिर करेंगे बातें। तो यहाँ पे चलते हैं घर के बाहर। धूप हो चुका है, ये जो टाइम है ये दोपहर का टाइम है। तो चलिए बातों ही बातों में मैं सोच रही हूँ कि हम चलते हैं टमाटर के खेत में। वैसे ऑलरेडी गए थे हम, लगता है दस पंद्रह दिन पहले आप लोगों के साथ मैं भी गई थी देखने के लिए। तो आज अगेन वापस से जाते हैं, ज़्यादा दूर नहीं है, घर के पास में ही है, घर के पीछे में। गांव में क्या होता है, लोग वही घर बनवाते हैं ना जहाँ उनके बहुत सारे खेत होते हैं, तो इजी रहता है खेतों से अपना लेकर आना और खेतों में काम करना, दोनों ही चीज़ें इजी रहती है, इसलिए <laughs> लोग ऐसे ही बना। देखिए ये रहा घर और ये रहा, ये जस्ट ये बगल वाला ये है टमाटर का खेत। तो हम लोग आ गए, दौड़ के चलना है या धीरे धीरे चलना है? मैं तो चल रही हूँ धीरे धीरे ही। <laughs> जो है इसमें फंसा हुआ है, इसको मैं बाहर निकाल लेती हूँ। दिखा, फंसा हुआ था। अगर <laughs> ये रहा टमाटर वाला खेत, अगर मैं बात करूँ तो ये कितने डिस्टेंस में, ये एक से डेढ़ डेढ़ कट्ठे, यानी कि अगर स्क्वायर फीट में आप मानेंगे तो 1200 से 1300 स्क्वायर फीट में ये ज़मीन है। लेकिन पाँच छः दिन पे, एक वीक पे इसमें एक क्विंटल के हिसाब से एक क्विंटल कभी सत्तर अस्सी के जी इतने टमाटर निकल जाते हैं, क्योंकि एक पौधे में बहुत सारा रहता है। और वज़न तो आप लोग जैसे कि जाते होंगे ख़रीदने, पता होता होगा एक के जी कितना मिलता है। मुझे लगता है I think आठ दस बारह, क्योंकि वैसे तो मैं ख़रीदने नहीं जाती हूँ, हमारे यहाँ खेतों में ही होता है। और मेरे ससुराल में जब खेत में नहीं होता है, वहाँ खेत नहीं है तो वहाँ पे मेरे हस्बैंड लाते हैं या फिर आ, मेरे जो ससुर जी हैं वो सारी चीज़ें ख़रीद कर लाते हैं, तो वहाँ भी मुझे आइडिया नहीं लग पाता है इन चीज़ों का। तो मैं आ गई घर, एक बार घर चलती हूँ, फिर मैं आप सबसे बातें करती हूँ। आप लोगों को जो भी खेत देखना होगा बताना, हमारे बहुत सारे खेत हैं, बहुत सारी चीज़ें उगाई जाती हैं और इसके पीछे बहुत मेहनत लगता है, बहुत सारे हेल्पर होते हैं। वो चीज़ें मैं नहीं दिखाती हूँ, लेकिन होते हैं, बहुत सारे हेल्पर होते हैं, तब जाके इतना सारा काम हो पाता है। खेतों का काम बहुत मुश्किल होता है, जो लोग हम लोग देख के वैसे हो जाते हैं कि कितना मुश्किल हो जाता है। तो चलिए मैं घर आ गई, घर जाती हूँ, फिर मैं एक गिलास पानी पीती हूँ, फिर मैं बात करती हूँ, आप सबके कमेंट्स को भी रीड करूँगी। तो मैं इस बार लग रहा है गिर गया, ट्राईपॉड गिर गया, वीडियोस कैसे बनेंगे, बन जाएंगे <laughs> जुगाड़ से बन जाएंगे। यहीं बैठ के बातें कर लेती हूँ। यहाँ देखिए, यहाँ पे बना हुआ है, इसे क्या बोलते हैं, बालकनी बोलते हैं, सीढ़ियों का हिस्सा है, जस्ट छत पे जाने वाले। तो मैंने सोचा कुछ बातें कर लेती हूँ आप सबसे, तो आप सबके नेम जो आए हुए हैं उनको मैं रीड कर लेती हूँ। नेम है अनीता वर्मा, गजाला, वीना कमरानी, फराह है, हर्ष है, रेनू सिंह, अनीता है, आर्या क्राफ्ट है, मनकरण है, शिवांगी है और कुसुम है, अमित कुमार पीडी है, रूपम है, मीरा शर्मा है, किचन मानिया है, गोदावरी है, प्रियंका है, यूपी विलेज है, Indian beauties, Nagar family, monster gaming, Pooja my hobbies, Manju है, अनु शर्मा, पहाड़ी रेनू एंड सुमिता, खुशी अकू, चारा टीवी और एक दो कमेंट्स कुछ रह गए हैं। तो गाइज हो गया, मैंने सबके नाम ले लिए। एक है बिपनिक, बिपनिक लाइफ स्टाइल। तो गाइज़ मैंने नाम ले लिए और कुछ लोग मुझे कमेंट्स करते हैं कि हम लोग भी आपके ब्लॉग्स देखते हैं, आप हमारा नाम क्यों नहीं लेती हैं। तो गाइज़ मैं डेली मैं किस बिहाफ पे नेम बोलती हूँ, आपने जैसे आप अभी मेरी वीडियो देख रहे हैं, नीचे में आप मुझे कमेंट्स कर देंगे, कुछ भी कमेंट्स करेंगे या फीडबैक करेंगे या फिर खुद के बारे में बताएंगे आप कहाँ से बिलोंग करते हैं या जो आपको अच्छा लगता है मेरे लिए कहना या खुद के लिए जो कहना अच्छा लगता है, आप वो चीज़ें मुझे कमेंट्स कीजिए।
एंड नेक्स्ट डे मैं आपका कमेंट में नाम ज़रूर लूँगी। मैं अपने तरफ से <laughs> बेस्ट देने की कोशिश करती हूँ गाइज, आप सबको तो पता है ही। तो यहाँ पे एक चीज़ और मैं क्लियर कर दूँ कि देखिए हम लोग डेली लाइफ्स अपनी शेयर करते हैं, आप लोगों के कैसे कमेंट्स आते हैं, कैसे सजेशंस आते हैं, उन एक एक चीज़ को जितना हो पाता है उतना फॉलो करने की कोशिश करते हैं। कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिन्हें सोचते हैं कि हम बाद में ज़रूर करेंगे, जो मेरे सब्सक्राइबर ने बोला है, मैं ऐसे थॉट्स रखती हूँ अपने सब्सक्राइबर के लिए। बट इन्हीं सारी चीज़ों के बीच हमें एक चीज़ झेलना पड़ता होता है, वो है नेगेटिव कमेंट्स, वो होता है हेट कमेंट्स। तो ये अलग-अलग तरीके के होते हैं, जैसे कि एक कमेंट आया हुआ है जो कि मैंने थंबनेल पे लगाया था। तो गाइज़ वही होता है ना, वो कमेंट भी मेरे पास है, उस तरह के बहुत सारे कमेंट्स आते हैं जिनको हम लोग इग्नोर करते हैं। लेकिन कई बार ऐसा होता है ना कि पानी जो होता है इस सर के ऊपर होता है, तो जब पानी सर के ऊपर होता है तो इंसान क्या होता है उन चीज़ों को इग्नोर नहीं करता है। और मैं हालांकि मैं आप सबके साथ तो अपनी डेली लाइफ अपनी सारी चीज़ें शेयर कर रही हूँ, तो मैं चाहती हूँ I think मुझे ये कभी सोच रही हूँ कि कभी मैं बताऊँ कभी नहीं बताऊँ, तो आप लोग थंबनेल पे जो है वो तो आप लोग देख ही लेना। और बाकी इस जो भी है, जो भी ये लेडी है, रिचा करके नाम है, ये सच में एक होता है ना बदतमीज़, बहुत ही बदतमीज़ लेडी है, बहुत ही बदतमीज़ औरत है। पता नहीं 3rd क्लास की औरत होगी तभी इसकी ऐसी सोच है। हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग यूट्यूब पे वीडियोस बना के अपनी डेली लाइफ अपने व्यूअर्स के साथ शेयर कर रहे हैं। आपको अच्छा लगता है आप ब्लॉग देखिए, नहीं अच्छा लगता है दूसरे ब्लॉगर का देखिए। हालांकि ये भी एक एंटरटेनमेंट का होता है, एक इंसान है, एक कोई है जो अपनी लाइफ, अरे यार ब्लॉगिंग के बारे में हर किसी को पता है, I think मुझे इतना एक्सप्लेनेशन देने की ज़रूरत नहीं है। बट ये बोल रही है कि एक नॉर्मल इंसान क्यों इस तरह से अपनी लाइफ स्टाइल को क्यों दिखा सकता है, इसकी ऐसी सोच है। तो एंड उसके बाद ये बोल रही है, उल्टा सीधा बोल रही है कि तुम लोग अपने आप को सेलिब्रिटी समझ, नहीं यार हम लोग सेलिब्रिटी नहीं हैं, हम लोग भी आम इंसान हैं, लेकिन हम लोग भी घर का काम करते हैं, बच्चे पालते हैं, जो घर में लेडीज़ करती है वही चीज़ें करते हैं। लेकिन अगर हम चाहते हैं कि अपने लाइफ स्टाइल को दिखाना, इसमें गलत क्या है? हर इंसान अपने हिसाब से अपना काम करता है। तो इसके पहले मेरा एक और चैनल है, प्राइम मॉम चैनल है, प्रेगनेंसी का चैनल है। उस ये चैनल ब्लॉग चैनल तो मैंने अभी अभी खोला है एक डेढ़ महीने पहले। एंड प्रेगनेंसी वाले चैनल पे मैंने अपनी प्रेगनेंसी डिस्कस की, पिछले एक डेढ़ सालों से मैंने डिस्कस की। तो उस पर तो खैर अब I think seventy thousand subscriber होंगे। तो आप सब में से कोई भी है तो मुझे कांग्रेट्स बोल सकते हैं, क्योंकि मुझे इस बात की बहुत खुशी है कि अपने इंडिया के अंदर इतनी सारी लेडीज़ हैं, इतनी सारी लेडीज़ को किसी न किसी वे से मैंने हेल्प की, तो वो लोग मेरे लिए वो सारे कांग्रेट्स बोल रहे हैं, आप भी बोल सकते हैं। तो गाइज़ होता है अपना अपना इंसान का तरीका होता है बोलने का, करने का, लेकिन कुछ लोग इस तरह की सोच रखते हैं कि तुम ये शेयर मत करो, वो शेयर मत करो। कुछ औरतें होती हैं ना, एक होता है औरत औरत की दुश्मन होती है, तो कुछ ऐसी औरतें होती हैं जिनकी मेंटालिटी कैसी होती है, I think वो दूसरी औरत को इस तरह की बातें बोलती हैं, तो वो क्या करती हैं, कहीं ऐसा तो नहीं वो घर में, अपने घर में जो भी उनके जो मर्द होते हैं, उनके घर के जो आदमी होते हैं, उनके पैरों के नीचे रहती हैं क्या? वो क्या करती हैं? मुझे खुद समझ नहीं आता। आप लोग ज़रूर मुझे सजेस्ट कीजिएगा जो इस तरह के गंदे कमेंट्स, कोई लेडी अगर अपनी लाइफ शेयर कर रही है, इससे भी उन लोगों को हर चीज़ से, ऐसे इंसान क्या होता है कि ज़िंदगी में अपनी ज़िंदगी से फ्रस्ट्रेट हो चुका रहता है, किसी को खुश या किसी को दुखी नहीं देखना चाहता है। तो उस तरह के लोग होते हैं जो इस तरह का काम करते हैं, जो कि बहुत ही गलत बात है। मैंने सुबह सुबह मैंने यहाँ मिर्च डाल दिया था, तो वो चीज़ें अच्छी नहीं लगती है। तो गाइस मूड कहीं ना कहीं ऑफ हो जाता है ना, क्योंकि आ, हर दिन इंसान का स्पेशल नहीं होता है। आ, इंसान मैं ही हूँ, रोज़ मैं वैसे अपनी लाइफ में बहुत हंसती हूँ, खुश रहने की कोशिश करती हूँ और होती भी हूँ, लेकिन बट कुछ चीज़ें हो जाती है ना, कहीं ना कहीं हर्ट हो जाता है इन चीज़ों से हम लोगों को। तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ शेयर कर लूँ, तो जस्ट मैंने वही किया। तो गाइज़ मैं टाइम हो चुका है मेरे जाने का, तो I think आज जाऊंगी मैं, तभी तो कल वापस आऊँगी। Thanks for watching, और मुझे आप लोग कमेंट कर देना, आपके कमेंट्स का मुझे ज़रूर इंतज़ार रहेगा।